ओके जी, तो अब जो हम नेक्स्ट काम आज करके देखेंगे वो है कि अभी तक तो हम क्या कर रहे थे कि हम फाइल रीडर के अंदर जो है वो डाटा ले रहे थे, ठीक है। हमारे पास कोई सीएसवी फाइल होती थी और उसको हम इंपोर्ट कर रहे होते थे अपने टूल में, ठीक है। अब अगर हमने अपने टूल से अपने पीसी डेस्कटॉप पर अगर एक्सपोर्ट करनी है, ये भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। हम क्या करते थे कि हम जो हमारा एक नॉर्मल फ्लो होता था, हमने जो अभी तक बनाना सीखा उसमें हमने यही सीखा कि कैसे जो है हम एक फाइल को इंपोर्ट कराते हैं टूल के अंदर डेस्कटॉप से। अब हम क्या सीखेंगे कि कैसे हम टूल से डेस्कटॉप पर एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। सो, हम देखें जब हम इंपोर्ट करते थे ना अपनी फाइल टूल के अंदर लाते थे तो वो क्या करते थे, हम ऐसी नोड जो है वो यूज करते थे जो कि रीड करके लाती थी डाटा को। अब हमने ऐसी नोड लेनी है जो कि राइट करे डाटा जाकर डेस्कटॉप के ऊपर या आप जो भी लोकेशन देना चाहते हैं वहां पर, ठीक है। सो, अभी तक हम क्या यूज करते आ रहे थे, CSV reader, ठीक है। अब हम क्या यूज करेंगे, CSV writer, ठीक है। आपने यहाँ पर आकर सर्च किया, CSV writer की आपके पास नोड है, आपने उसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। मैं इस वाले कनेक्शन को थोड़ा सा नीचे ले जाती हूँ। ओके, सो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, ठीक है। सो CSV writer अब हमारे पास क्या करेगा, मैं इसको जिस भी नोड के साथ कनेक्ट करूंगी ना, वो मुझे वहां पर मैं इसको फिर पाथ दूंगी, वो जाकर मुझे एक फाइल वहां पर क्रिएट करके दे देगा, सीएसवी फाइल ही क्रिएट करके देगा, ठीक है। लेट सपोज मैंने यहाँ पर कैटेगरी ली हुई थी कि मैंने काउंट करवाया हुआ था, ठीक है। मैं आपको इसका वैसे यहाँ से दिखा देती हूँ उसका ग्रुप टेबल कि यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ था कि कैटेगरीज के अगेंस्ट उसने मुझे बताया था कि कितनी एक्शन है, कितनी एडवेंचर है। अब मैं इसको कहाँ कन्वर्ट करना चाहती हूँ, इस टेबल को मैं सीएसवी फाइल में कन्वर्ट करना चाहती हूँ। सो कन्वर्ट करने के लिए मैंने CSV writer ले लिया, उसको मैंने ग्रुप बाय की नोड के साथ कनेक्ट कर दिया। कनेक्ट करने के बाद मैं अब इसे कॉन्फ़िगर करूंगी, ठीक है। कॉन्फ़िगर में मैं क्या करूंगी, पहले हम ब्राउज करते थे तो वो पाथ देते थे जहां से हमने फाइल उठानी है। अब हम ब्राउज करके वो पाथ देंगे जहां पर हमने फाइल डालनी है, सही है। सो ब्राउज किया, मैं चाहती हूँ ये मेरी फाइल जाकर क्रिएट हो डेस्कटॉप के ऊपर, ठीक है। डेस्कटॉप के ऊपर इसका नाम हो माय एक्सट्रैक्टेड डाटा, ठीक है। माय एक्सट्रैक्टेड डाटा से मैंने इसका नाम सेव कर दिया। ओके, अब मैंने क्या किया, इसको लोकेशन दे दी, ठीक है। अब मैं इसको ओके कर दूंगी। ओके करके मैं क्या करूंगी, इसको एग्जीक्यूट कर दूंगी। अब देखिए, अगर तो ये काम मेरे ना टूल के अंदर किया होता, यानी कि मैंने बाहर से फाइल ला के टूल में की होती, तो यहाँ पर मैं कुछ ऐसा करती कि वो मुझे कुछ शो करता। लेकिन अब मैंने क्या किया, अपने टूल से अपने डेस्कटॉप, अपने पीसी पर फाइल किए, तो वहां पर मुझे पीसी पर जाकर ही देखना पड़ेगा, अपने डेस्कटॉप पर जाकर ही देखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने डेस्कटॉप पे क्रिएट किया ना फाइल। तो मैं क्या करूंगी, यहाँ पर अपने सर्च बार पर ही सर्च करके देख लेती हूँ, माई एक्सट्रैक्टेड आ गया था, माई एक्सट्रैक्टेड डाटा। ये देखिए माई एक्सट्रैक्टेड डाटा की उसने मुझे फाइल क्रिएट करके दे दिया। अब हम इसे ओपन करते हैं।
सो अब आप देखें वो जो टेबल वहां बना हुआ था ना, इसने मुझे यहाँ क्रिएट करके दे दिया है, जिसमें सारे एक्शंस और सॉरी सारी कैटेगरी, सारी गेम्स के नाम और उनके अगेंस्ट जो है वो सारे उनके काउंट्स, यानी कि कितनी ज-, जो है किस कैटेगरी के अगेंस्ट, सॉरी मैंने इसको कंट्रोल जी, यस, वो मैंने जनवरी को यूं पूरा नीचे लेके गई ना, तो उसका क्या मतलब होता है कि वो सारा वही वाला जो ब्लॉक है वो कॉपी कर देता है एंड तक, ठीक है। सो, मैंने क्या किया कि जो कैटेगरीज है डिफरेंट और उनके अगेंस्ट जो उनकी, अ, नंबरिंग है कि इस एक्शन मूवी, अ, जो गेम है उसके अगेंस्ट 266, अ, गेम्स आपके पास मौजूद हैं, एडवेंचर के अगेंस्ट 58 मौजूद हैं, फाइटिंग के अगेंस्ट 29 मौजूद है। तो वो जो टेबल हमने वहां देखा था उसने हमें अब क्या करके दे दिया, CSV फाइल बना के हमारे डेस्कटॉप पर दे दी, ठीक है। तो ये काम हमारे पास होता है CSV writer का। अब आपको पता चल गया कि हम टूल से हमने अगर देखें, आपने क्या किया, आपने कोई एक रॉ डाटा उठाया, अपनी फाइल, अ, एक उठाई CSV फाइल, उसको आपने जी KNIME पर लाकर उसकी क्लीनिंग कर दी। अब आप बजाय इसके कि आप कोडिंग करके उसको क्लीन करते या कोड करते, आपने डायरेक्ट KNIME पर लाए और यहाँ पर आके आपने उसके कॉलम साफ कर दिए, रो साफ कर दी, ग्रुप कर दिया, स्ट्रिंग टू नंबर में चेंज, मतलब मुख्तलिफ ऑपरेशंस आपने उस पर प्रो-, अ, जो है ना वो अप्लाई कर दिए। अप्लाई करने के बाद अब आप चाहते हो कि अब यार ये फाइल तो मेरे पास मॉडिफाई हो गई है, अब बजाय इसके कि मैं रॉ डाटा में जाकर इधर से देख देख के चेंजिंग करूं, मैं इसी जो है ना, अ, जो मैंने मॉडलाइज किया है इस, इस फाइल को जो है ना मैं एज इट इज जो है ना डेस्कटॉप पे ले जाऊं या अपने पीसी में ले जाऊं कि मुझे और इसमें कुछ करना ना पड़े। तो जो जो काम हमने टूल पर किया है, हमने क्या किया, एक CSV writer उठाया, उसको ड्रैग एंड ड्रॉप किया और जहां तक हमने जो सी, अ, जो कहते हैं ना कि जो टेबल हमने या जो, अ, डेटा हम चाहते हैं कि अब ये हमारे पास इस फॉर्म में आ जाए, तो हमारे पास ऑलरेडी तो था वीजी सेल्स का डेटा जो कि, अ, अनऑर्गेनाइज था। अब मैंने उसको ऑर्गेनाइज किया और ऑर्गेनाइज करने के बाद मैंने कहा ये जो इन एक्शंस, अ, ये जो एक्शंस जो गेम्स है, कैटेगरीज है, एक्शन फाइट वगैरह, ठीक है, इसके अगेंस्ट जितनी जो मेरे पास गेम्स मौजूद है इसका एक टेबल बना दिया और उसको मैंने अलग फाइल बनाकर अपने डेस्कटॉप पर इंपोर्ट कर दिया। सो ये काम हमारे पास होता है किसका, CSV writer का। इसका नाम दे देते हैं एक्सपोर्ट ऑन डेस्कटॉप। डेस्कटॉप पर हमने क्योंकि इसको एक्सपोर्ट किया था। So this was all about CSV writer.